Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन करेंगे। competitive exams में ऐसे क्वेश्चंस बहुत हेल्पफुल होंगे। बिल्कुल आसान ट्रिक के साथ सिंगल स्टेप में ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे। ध्यान से देखिए, हमें a plus b equals one ये हमें गिवन है और ये देखिए कितनी बड़ी स्टेटमेंट है, इसकी हमें वैल्यू निकालनी है। A to the power four, b power four, a cube, b cube, इस तरह से अगर हमें इसकी वैल्यू निकालनी हो तो किस तरह से एग्जाम में अटेम्प्ट करेंगे, क्योंकि टाइम बहुत कम होगा। तो देखते हैं कैसे ये कंडीशन हमारे लिए मैटर करेगी। जब हमें इस तरह के क्वेश्चंस आए कि a plus b equals one है तो थोड़ा हिट एंड ट्रायल मेथड लगाना पड़ता है। और हम यहाँ पर हम यहाँ पर देखिए दो वैल्यूज़ की एडिशन अगर वन है तो मतलब हम ईजिएस्ट वे कैसे अप्लाई करेंगे, हमेशा दोनों में से किसी एक को ज़ीरो मान लो, किसी एक को। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर मान लेते हैं कि बी ज़ीरो है, अगर बी ज़ीरो होगा तो फिर ए की वैल्यू वन आएगी, तभी ए और बी को ऐड करने पे वन बनेगा। तो एक तरह से रैंडम वैल्यू हमने ये सिलेक्ट कर लेनी है और इस केस में रैंडम वैल्यू सिलेक्शन ऐसे ही करनी है, या ए ज़ीरो ले लो या फिर बी ज़ीरो ले लो, तो बहुत ईजिली क्वेश्चन हो जाएगा। अब देखिए बी ज़ीरो है ना, तो देखिए बी ज़ीरो अगर मैं यहाँ पुट करूँगा तो ये टर्म कट जाएगी, क्योंकि ज़ीरो पावर फोर ज़ीरो होता है, ये भी ख़त्म हो जाएगा। इसमें बी आ रहा है ना, ज़ीरो से जिसको मर्जी मल्टीप्लाई करो ये भी ज़ीरो हो जाएगा। बी को ज़ीरो, इधर बी की वैल्यू ज़ीरो पुट करेंगे, ए को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, ये भी ज़ीरो हो जाएगा। देखो फोर टर्म्स हमारी ख़त्म हो जाएंगे, मेरे पास बचेगा a to the power four, a की वैल्यू वन है, कोई दिक्कत नहीं है, वन टू द पावर फोर, एक ये बची minus one to the power three, तो ये तो वन माइनस वन ज़ीरो ही आ गया। इसका मतलब इस क्वेश्चन का आंसर ज़ीरो होना चाहिए। आप चाहे ए को ज़ीरो लेके देख लो, बी को वन लेके देख लो, इसी मेथड से करो, आपका आंसर यही आएगा। तो इस तरह से एग्जाम्स में पूरी पूरी पॉलिनोमियल या इस तरह से पूरी इक्वेशन को सॉल्व नहीं करना हमें, इस तरह से वैल्यू सेलेक्ट करके आप आंसर फाइनल कर सकते हैं। ऐसा एक क्वेश्चन और करते हैं, ध्यान से देखिएगा। ये क्वेश्चन देखिए, दिखने में बहुत टिपिकल लगता है, लेकिन उसी तरह से कॉम्बिनेशन है ए और बी का। Root of a square plus b square plus a b plus root of a square plus b square minus a b, one दिया हुआ है। अगर ये वन के इक्वल है then what is the value of one minus a square multiply one minus b square, और इस तरह से ऑप्शंस हैं। अब हमें इस तरह के क्वेश्चंस में हिट एंड ट्रायल मेथड लगाना होगा। और इजी मेथड क्या होता है, मैंने आपको पहले भी कहा था, जब ए और बी दो वैल्यूज़ का कॉम्बिनेशन है तो हमेशा स्टार्ट कैसे करिए कि चलो ठीक है हम आ, किसी एक वैल्यू को ज़ीरो मान लेते हैं। जैसे पिछले क्वेश्चन में बी को ज़ीरो सपोज किया था, यहाँ भी कर लेते हैं।
हाँ, वहाँ पर b को ज़ीरो रखा था तो a इजीली आपके पास आ गया था, a की वैल्यू वन आ गई थी। लेकिन यहाँ पर अगर आप b को ज़ीरो सपोज करते हैं तो a की वैल्यू निकालने के लिए ये इक्वेशन है आपके पास। हाँ, इजी क्या होगा, b की वैल्यू जब फिल करनी होगी तो ये टर्म ख़त्म हो जाएगी क्योंकि ज़ीरो है, ये टर्म भी ख़त्म हो जाएगी, ये भी ख़त्म हो जाएगी, ये भी ख़त्म हो जाएगी, काम ईजी हो जाएगा। कुल मिला के अगर आप b को ज़ीरो पुट करेंगे तो ये आपके पास बचेगा रूट ए स्क्वायर और इधर भी बचेगा रूट ए स्क्वायर। अब ए स्क्वायर का स्क्वायर रूट करते हैं तो सिर्फ ए रह जाता है, ये भी सिर्फ a, that means two a is equal to one, तो जी ए की वैल्यू वन बाई टू। ओरली कर सकते हो इसको, ये तो समझाने के लिए लिखा, अदरवाइज तो यहाँ से ही पता चल गया रूट ए स्क्वायर मतलब ए, ये भी रूट ए स्क्वायर मतलब a, a plus a two a, two a is equal to one, तो ए की value one by two. That means अगर बी की वैल्यू ज़ीरो लेते हैं तो ए की वैल्यू वन बाई टू आएगी। और इसमें पुट करके देख लेते हैं। अब वो भी सब कुछ पुट करने की ज़रूरत नहीं है, बी को ज़ीरो पुट यहाँ करेंगे तो ये टर्म खत्म हो जाएगी, सिर्फ वन बचेगा। वन माइनस ए स्क्वायर को वन से मल्टीप्लाई करना है तो सिर्फ वन माइनस ए स्क्वायर ही बचेगा। तो कुल मिला के मुझे one minus a square solve करना है। ए की value one by two, one minus one by four, इसे सॉल्व करिए तो हमारा आंसर आएगा थ्री बाई फोर और हमारी डी ऑप्शन हमारा फाइनल आंसर होगी। तो इस तरह से आप छोटा सा मेथड लगा के जो फोर ऑप्शंस आपको गिवन होंगी इजीली सिलेक्ट कर सकते हैं। और ये मेथड बिल्कुल एप्लीकेबल होता है एग्ज़ाम्स में, एसएससी के एग्ज़ाम्स में इस तरह के क्वेश्चंस ऑलरेडी आ चुके हैं जिसमें आप एक वैल्यू को ज़ीरो पुट करके दूसरी सिलेक्ट करके ऑप्शन फाइंड आउट कर सकते हैं। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक भी करें और शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.